हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर दुर्गा शंकर शुक्ला आपका मेक हेल्थी इंडिया चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों डायबिटीज़ मेलेटस। डायबिटीज़ मेलेटस बहुत सारे लोगों को बीमारियां डायबिटीज़ की हो रही हैं, इनके बारे में जानकारी रखना ज़रूरी है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें, आपको मैं पूरा विश्वास दिलाता हूं कि डायबिटीज़ के बारे में ए टू जेड आपको पता हो जाएगा। ज़रूर देखें इस वीडियो को अगर आपको शुगर से छुटकारा पाना है तब। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डायबिटीज़ मिलेटस, इसकी डिफिनीशन क्या थी? Is a group of metabolic disease characterize increase level of glucose in the blood, है जिसको कहते हैं इन ग्लूकोज का ब्लड में इंक्रीज करना हाइपरग्लाइसेमिक है, resulting from defect in insulin secretion या इंसुलिन एक्शन और बहुत। ग्लूकोज का ब्लड में बढ़ना ही डायबिटीज कहलाता है, जिसका कारण इंसुलिन का सिक्रीशन कम होना, ज़्यादा होना या ना होना, जो इंसुलिन एक्शन का ना होना या दोनों हो सकता है। इसका कारण क्या था? इंडोक्राइन डिसऑर्डर हो सकता है जिससे इंसुलिन का नॉर्मल प्रोडक्शन हो। दूसरा क्या, इम्पेयर्ड इंसुलिन यूटिलाइजेशन हो, या इंसुलिन का जो प्रोड्यूस हो रही है उसका इम्पेयर्ड यूटिलाइजेशन हो रहा है, या दोनों हो सकते हैं, प्रोडक्शन और इम्पेयर्ड यूटिलाइजेशन, एबनॉर्मल प्रोडक्शन और इम्पेयर्ड यूटिलाइजेशन दोनों हो सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं वीडियो में कि इंसुलिन सिक्रेट कहाँ होता है। आइए वीडियो को देखते हैं। ये पैंक्रियाज होता है। जब लो ब्लड ग्लूकोज होता है और हाई ब्लड ग्लूकोज होता है तो पैंक्रियाज क्या सिक्रेट करती है? जब लो ब्लड ग्लूकोज होता है तो पैंक्रियाज ग्लूकागॉन रिलीज करती है, जो अल्फा सेल ऑफ पैंक्रियाज से होता है, सिक्रेट होता है। ये क्या करता है? Liver release glu glucose into blood. Glucagon जो होता है, ग्लूकागान हार्मोन जो होता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करने का काम करता है। Achieve normal blood glucose level, liver release into blood. ये क्या कहता है? ग्लूकागान हार्मोन जो ग्लूकागान को ग्लाइकोजन स्टोरेज होता है, जो मसल्स में स्टोर होता है। ये ग्लूकोज की फैक्ट्री होती है। ग्लूकोज का स्टोर ग्लाइकोजन के रूप में होता है। ग्लाइकोजन को तोड़ के ग्लूकागान हार्मोन ग्लूकोज रिलीज करता था और ब्लड ग्लूकोज को ब्लड में नॉर्मल रखता है। अब दूसरा कर, अगर ज़्यादा शुगर होता है तो पैंक्रियाज की बीटा सेल से इंसुलिन सिक्रेट होता है, जो fat take blood glucose from blood, जो ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन को इंक्रीज कर देता है और सेल्स ग्लूकोज को अपटेक कर लेती हैं, ले लेती हैं और फिर ब्लड में नॉर्मल ग्लूकोज लेवल को बनाए रखती हैं। ये पूरा इसका फंक्शन है।
इंसुलिन का और ग्लूकागान हार्मोन का, कैसे ब्लड ग्लूकोज को ब्लड में नॉर्मल कर रखती हैं। अब आते देखते हैं इस पिक्चर के माध्यम से, इसमें देखते हैं कि हम क्या क्या होते हैं। इसमें सारी पिक्चर इसमें क्या है, ग्लूकोज, इसमें जिसको शुगर होती है उसके तीन सिम्टम होते हैं। जैसे पॉलीयूरिया मतलब ज़्यादा यूरिन आना। अगर इंसान के यूरिन में 180 मिलीग्राम पर डेसीलीटर अगर शुगर ज़्यादा है, अगर यूरिन में 180 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा शुगर है तो क्या कहते हैं, तो जब यूरिन होती है तो शुगर इतना ज़्यादा होता है तो शुगर वाटर को रिटेन करता है, इसीलिए उसको पॉलीयूरिया होती है। और यूरिन में ग्लूकोज का टेस्ट कैसे, बेनेडिक्ट टेस्ट होता है। बेनेडिक्ट टेस्ट क्या होता है, इसमें green, yellow, orange, red, brick red ये सब आते हैं और परसेंटेज के हिसाब से ग्रीन आया तो 0.5 परसेंट हुआ ग्लूकोज, येलो आया तो वन हुआ, ऑरेंज आया तो 1.5 हुआ, रेड आया तो टू हुआ, ब्रिक रेड आया तो मोर देन टू हुआ। ये टेस्ट होता है। और पॉलीफेजिया होता है, मतलब पॉलीफेजिया भूख लगना जिसको कहते हैं, भूख लगना। अगर इंसुलिन का सिक्रेशन है तो ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन कम हो जाता है, तो जिससे मतलब ग्लूको हंगर सेंटर जो होता है, जैसे ग्लूकोज लेवल ब्लड में कम होता है वैसे हंगर सेंटर एक्टिवेट हो जाता है, जिससे आदमी को पॉलीफेजिया भूख लगती है, बहुत ज़्यादा भूख लगती है। और पॉलीडिस्पिया डिस्पेप्सिया मतलब प्यास लगना, प्यास लगना। अब यूरिन से वाटर का लॉस हो रहा है, डिहाइड्रेशन हो जा रहा है, तो इंसान को प्यास लगेगी। अब आते हैं कि इंसुलिन कितने प्रकार के हो, जैसे लिखा है इसमें first second diabetes one, diabetes second. Diabetes one में क्या होता है, इंसुलिन की कंप्लीट डिफिशियंसी होती है, इंसुलिन बनता ही नहीं है। और डायबिटीज़ सेकेंड में क्या होता है, इंसुलिन बनता है, कम बनता है, ज़्यादा बनता है या उसका यूटिलाइजेशन कम होता है। और डायबिटीज़ वन जो होती है जिनके तीस साल से कम उम्र वाले को होती है, तीस साल से कम उम्र शुरू से ही होती है, किसी में शुरू से होती है या तीस साल से कम वाले उम्र में होती है। और डायबिटीज़ टू जो होता है तीस साल से ऊपर वाले एज को होती है। अब डायबिटीज़ वन का कॉम्प्लिकेशन डायबिटिक कीटोएसिडोसिस होता है, जो इंसुलिन इंजेक्शन से ही करेक्ट होता है, उसका ट्रीटमेंट इंसुलिन इंजेक्शन होता है। और बाकी डायबिटीज़ सेकेंड का क्या होता है, इसमें इंसुलिन और ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट दोनों दिए जाते हैं डायबिटीज़ टू में। अब आते हैं लैब रिपोर्ट में देख लेते हैं, अगर शुगर कब माना जाएगा, अगर फास्टिंग शुगर 126 मिलीग्राम पर डेसीलीटर है तो शुगर माना जाएगा। Two two hour plasma glucose जो लेते हैं उसका टेस्ट करते हैं, अगर वो 200 से ज़्यादा आता मिलीग्राम पर डेसीलीटर से तब शुगर है। रैंडम अगर दो टू हंड्रेड मिलीग्राम से ज़्यादा आता है रैंडम शुगर करते हैं तब ग्लूकोज है। H B one A C glycosylated haemoglobin अगर मोर देन 6.5 है तो ग्लूकोज तो माना जाता है पेशेंट डायबिटिक है। ये सिक्स टू एट वीक तक देखते हैं, टेस्ट करते हैं, अगर बढ़ के ही आता है सिक्स टू एट वीक में कंफर्म कर लेते हैं पेशेंट डायबिटिक है। समझ? ये पेशेंट के लैब फाइंडिंग के आधार पर कैसे कहेंगे पेशेंट डायबिटिक है कि नहीं डायबिटिक है। अब डायबिटीज़ के कॉम्प्लिकेशन क्या होते हैं? माइक्रोवेस्कुलर कॉम्प्लिकेशन में क्या होता है? न्यूरोपैथी होती है, रेटिनोपैथी होती है, नेफ्रोपैथी होती है। और माइक्रोवेस्कुलर कॉम्प्लेक्स में क्या कॉम्प्लिकेशन में क्या होता है? कैटरेक्ट होता है। कैटरेक्ट में होता है क्या होता है? कैटरेक्ट, आँख में कैटरेक्ट होता है और ग्लूकोमा होता है और फुट अल्सर हो सकता है। ये माइक्रोवेस्कुलर कॉम्प्लिकेशन होते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं डायबिटीज उनके सिम्टम मतलब क्या क्या होते हैं। सिम्टम में क्या क्या, बहुत प्यास लगेगी, भूख बहुत ज़्यादा लगेगी, और बहुत ज़्यादा वेट लॉस होगा, आँख से कम दिखाई देगा, slow healing of cut and sore, घाव का हीलिंग कम होगा, बहुत तेजी बहुत धीमा होगा, थकान लगेगी और विजाइनल ईस्ट इन्फेक्शन मतलब विजाइनल इन्फेक्शन बार बार होगा। अब क्या होता है और अगला सिम्टम क्या होता है? Frequent urination including frequent full diaper in infant, bed wetting in children, मतलब बहुत ज़्यादा यूरिन होगा, बच्चे तो बिस्तर में भी पेशाब कर देते हैं। आते हम देखते हैं डायबिटीज़ टू में क्या क्या सिम्टम होते हैं। इसमें भी प्यास लगेगी, चक्कर आएगा, भूख लगेगी, बहुत ज़्यादा भूख लगेगी, नंबनेस और टिंगलिंग होगी, गुदगुदी और नंबनेस होगी हैंड और फीट में, ये पेशाब बहुत आएगी और वेट का लॉस होगा। डायबिटीज़ टू में फिर और क्या देते हैं, कैसे क्या था डायबिटीज़ को कैसे एक्सप्लेन करते हैं। देखो भूख तो नॉर्मल होगी अगर पेशेंट डायबिटिक है तब भी, और food is broken down in the stomach, इसमें भी food is broken down stomach, sugar goes into blood stream, sugar goes into blood stream. अगर पेशेंट पर्सन विदाउट डायबिटिक और person with type two diabetic, मतलब दिक्कत क्या होगी इसमें, क्या pancreas send insulin in person without diabetic में send insulin, body can use sugar. अगर पर्सन डायबिटिक नहीं है तो पैंक्रियाज इंसुलिन देगी और इंसुलिन क्या होता है ग्लूकोज के अपटेक को बढ़ा देगी, जो प्लाज्मा से ग्लूकोज अपटेक को बढ़ाएगी, जिसमें मसल्स जो ग्लूकोज होता है ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर होगा, जिससे शरीर को एनर्जी मिलेगी और बॉडी नॉर्मल वर्क करता है। अगर पेशेंट डायबिटिक टू है, टाइप टू डायबिटिक है, तो नॉट एनफ इंसुलिन और सेल इग्नोर सेल, मतलब इंसुलिन का सिक्रेशन नहीं होगा, जिससे ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन नहीं होगा और ग्लूकोज ब्लड में बढ़ता चला जाएगा, जिसी को हम शुगर कहते हैं।
अब आते हैं कौन कौन से टेस्ट होते हैं इसके। एक होता है फास्टिंग, पोस्ट प्रैंडियल, रैंडम और जीटीटी। फास्टिंग क्या कहते हैं? 10 से 12 आवर फास्टिंग रिक्वायर्ड होती है, मतलब रात में 12 घंटे की फास्टिंग रिक्वायर्ड होती है। नॉर्मल क्या होता है? अगर लेस देन 99 मिलीग्राम पर डेसीलीटर है तो उसको नॉर्मल कहा जाएगा। पोस्ट प्रांडियल में क्या कहते हैं? 2 आवर आफ्टर मील, खाना खाने के 2 घंटे बाद करते हैं। अगर लेस देन 200 तब भी पेशेंट नॉर्मल है। Random no special required, normal less than 200 आ रहा है रैंडम तब भी पेशेंट ठीक है, नॉर्मल है। और जीटीटी में क्या है? Diagnose type 2 diabetes, type 2 diabetes, gestational diabetes during pregnancy GTT test करते हैं। अब आते हैं इसका डिस्क्रिप्टिव देख लेते हैं। मतलब टेस्ट का रैंडम में क्या होता है? रैंडम कैसे? A random blood sugar test check your blood glucose at random time of day. मतलब नॉर्मल क्या वैल्यू? 70, 90, 160 मिलीग्राम पर डेसीलीटर, ये नॉर्मल है तो शुगर नहीं है। अब फास्टिंग क्या होता है? Fasting as name suggest means referring from eating और drinking any liquid other than water of eight hour, eight hours. मतलब आठ घंटे, आठ से बारह घंटे मतलब फास्टिंग होने भूखा रहना चाहिए, मतलब कुछ नहीं लेगा हो। It is use to test for diabetic. अगर 90 से 110 मिलीग्राम पर डेसीलीटर है तो पेशेंट नॉर्मल है। अगर 110 से 125 आ रहा है तो प्री डायबिटिक, मतलब पेशेंट को मतलब डायबिटीज हो सकती है। और 2 आवर मतलब खाना खाने के 2 घंटे बाद post prandial, post prandial blood sugar test measure glucose exactly 2 hour after eating a meal time from start of the meal. अगर 140 से नीचे है तो पेशेंट नॉर्मल होता है, 2 आवर पोस्ट प्रांडियल जो होते हैं। अगर 140 से 190 है तो क्या होता है? प्री डायबिटिक होता है। और मोर देन 200 है तो पेशेंट डायबिटिक होता है। Glucose GTT, glucose tolerance test क्या होता है? जीटीटी, एक glucose tolerance test measure how well your body cell are able to absorb glucose 75 gram sugar after your ingest a given amount of sugar. Fasting देखते हैं पहले, ग्लूकोज जीटीटी में पहले फास्टिंग देखते हैं, वही 8 से 12 आवर फास्टिंग करके देखते हैं। ये तो ये 60 टू 100 आता है तो पेशेंट प्री डायबिटिक है। 1 आवर पे क्या करता है, लेस देन 200 है तो पेशेंट प्री डायबिटिक है। अगर after 2 hour less than 40 milligram per decilitre तो पेशेंट प्री डायबिटिक हो सकता है। ये होता है जीटीटी करते हैं, ये अधिकतर प्रेगनेंसी वाले में करते हैं, बाकी और कहीं नहीं करते जो होती है। अब आते हैं ये एक चार्ट के माध्यम से समझ लें नॉर्मल क्या होता है। फास्टिंग एट्टी टू हंड्रेड होना चाहिए, आफ्टर ईटिंग 170 टू 200 होना चाहिए और 2 आवर आफ्टर ईटिंग 120 टू 40 होना चाहिए। इम्पेयर्ड ग्लूकोज मतलब प्री डायबिटिक कंडीशन कैसे होती है? अगर फास्टिंग 101 से 125 आता है तो पेशेंट प्री डायबिटिक मतलब इम्पेयर्ड ग्लूकोज है, इसको कंट्रोल किया है। प्री डायबिटिक मतलब इसको कंट्रोल किया जा सकता है किसे, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से, जैसे डाइट मॉडिफिकेशन और एक्सरसाइज करना, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन, एक्सरसाइज करना, फिजिकल मॉडिफिकेशन करके। और अगर आफ्टर ईटिंग 190 230 है तब भी पेशेंट मतलब प्री डायबिटिक कहलाएगा, और 2 आवर आफ्टर ईटिंग है 140 टू 60 है तो प्री डायबिटिक होगा। और डायबिटिक कब होगा? अगर फास्टिंग मोर देन 126 है और आफ्टर ईटिंग 20 टू 300 है और 2 टू 3 आवर आफ्टर ईटिंग अगर करते हैं 200 से ज़्यादा है तभी पेशेंट डायबिटिक कहा जाएगा। ये फिर वही दिया गया चार्ट फास्टिंग का। फास्टिंग नॉर्मल क्या था? 70 to 100 milligram per decilitre, pre diabetic 100 to 125 milligram per decilitre, more than 126 मतलब टाइप 2 डायबिटिक मेलिटस होता है। 2 आवर आफ्टर ईटिंग क्या होता है? लेस देन 140 है तो नॉर्मल है, 140 टू 199 है तो प्री डायबिटिक है, मोर देन 200 है तो टाइप 2 डायबिटिक मेलिटस है। एच वन ए सी कर लेते हैं, हीमो ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन अगर 6 या और लेस है तो नॉर्मल है, 6 टू 6.4 है तो प्री डायबिटिक है, और मोर देन 6.5 है तो डायबिटीज टू मेलिटस है। अब देखते हैं इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, डायबिटीज़ को कंट्रोल कैसे करते करते हैं। फेज वन में दिखाया था वही चीज़ है, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन करके। लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन में क्या क्या आता है? ईटिंग हैबिट को करके और एक्सरसाइज करके। ईटिंग हैबिट में क्या क्या करते हैं, मतलब जो जिसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा उन चीज़ों को कम खाया जाए, ज़्यादा ज़्यादा एक्सरसाइज की जाए, ज़्यादा ज़्यादा मतलब वेजिटेबल का यूज किया जाए, प्रोटीन डाइट का लिया जाए। ईटिंग फेज वन में ईटिंग हैबिट को सुधारते हैं। दूसरे में अपने खान पान को सुधार कर अपना डाइजेशन सही रखते हैं। तीसरे फेज में क्या आता है, तो जब डाइजेशन सही होगा तो release of nutrient to blood stream, nutrient blood stream में आएंगे। और फेज फोर में क्या आता है, जो न्यूट्रिएंट ब्लड स्ट्रीम में आएंगे, nutrient travel by blood available for use. अब क्या होगा, फेज फोर के बाद क्या होगा, insulin release to from tissue to take glucose from blood. अब जब इंसुलिन ग्लूकोज ब्लड में आएगा तो इंसुलिन रिलीज होगा और जो ग्लूकोज के अपटेक को बढ़ा देगा। अब अगर हम एक्सरसाइज करते हैं तो क्या होता है, आफ्टर एक्सरसाइज दिखाया गया, after exercise glycogen storage depleted. जो ग्लाइकोजन होता है ग्लूकोज का भंडार होता है, वो टूटेगा किसमें, glucose. Muscle, muscle respond to insulin and take glucose to replace glycogen store. जो ब्लड में ग्लूकोज है इंसुलिन रिलीज होगी जो ग्लूकोज के अपटेक को बढ़ाएगी और नया ग्लाइकोजन भंडार बन जाएगा। अब क्या ब्लड शुगर डिक्रीज, और फिर जैसे ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होगा और स्टोर भंडार बढ़ेगा, ग्लूकोज कम होगा, इंसुलिन रिलीज स्टॉप हो जाएगी।
इंसुलिन का रिलीज स्टॉप हो जाए। अगर मान लो इधर देखते हैं रेड जो दिखाया गया इसमें एक्सरसाइज नहीं करते तो no change in glycogen store, muscle can't respond to insulin as glycogen store is still full, blood glucose remain elevated, insulin continue to release and sustain sustain insulin release can lead to type two diabetes mellitus. क्या करते हैं अगर मान लो एक्सरसाइज नहीं करते, ग्लाइकोज का भंडार टूटता नहीं है और ग्लाइकोजन का भंडार टूटता नहीं तो insulin muscle can't respond to insulin as glycogen store still full, और इंसुलिन का रिस्पॉन्स मसल इंसुलिन के प्रति रिस्पॉन्स नहीं करती और ग्लूकोज जो होता है ब्लड में पड़ा रहता है, भरा रहता तो इंसुलिन का सिक्रीशन होता रहता है ग्लूकोज को कम करने के लिए, इसी को कहते हैं डायबिटीज कहते हैं। ये आपके लेवल की चीज़, लेकिन तब भी समझना जरूरी है। अब आते हैं ट्रीटमेंट में क्या क्या करते हैं, कौन कौन सी दवाएँ करते हैं, कैसे क्या आता है, इसमें यही सब होता है। सब ग्लू कोई ग्लूकोज को मतलब ग्लू हमारा टारगेट होता है ब्लड ग्लूकोज को मेंटेन रखना। इसके लिए कम होगा तो ग्लूकोज का प्रोडक्शन होगा, कार्बोहाइड्रेट का एब्जॉर्प्शन बढ़ेगा और ग्लूकोज अपटेक बढ़ेगा। इसमें कौन कौन सा अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनहिबिटर यूज होता है जो दवाओं में, मेटफॉर्मिन यूज होती है, इंजेक्टेड इंसुलिन यूज होती है, सल्फोनाइलूरिया ग्रुप यूज होता है और ग्लिटाजोन मेडिसिन यूज होती है। ये सारी मेडिसिन यूज करती है जो आप खाते हो और सबका काम आप वीडियो में देख सकते हो। कुछ लीवर पे काम कर रहे हैं, कुछ पैंक्रियाज पे कर रहे हैं, कुछ जीआई ट्रैक्ट पे काम करते हैं, कुछ मसल एंड फैट पे काम करके सबका टारगेट यही होता है ब्लड ग्लूकोज को नॉर्मल रखना। अब आते हैं कॉम्प्लिकेशन क्या क्या आते हैं। दो तो दो कॉम्प्लिकेशन, माइक्रोवेस्कुलर कॉम्प्लिकेशन में होता है, आई में होता है। आई में क्या होता है कि हाई ब्लड ग्लूकोज और high blood pressure can damage eye blood eye blood vessel को डैमेज कर दे, इससे रेटिनोपैथी हो सकती है, कैटरेक्ट हो सकता है, ग्लूकोमा हो सकता है। किडनी में क्या होता है, high blood pressure damage small blood pressure and excess blood glucose वो overwork the kidney resulting nephropathy. Neuropathy में क्या होता है, hyperglycaemia damage nerve in the peripheral nervous system, this may result pain, numbness, feet wound may go undetected, get a lead to gangrene. Neuropathy में क्या आते हैं कि पैरों में नंबनेस होती है और गैंग्रीन भी हो सकती है, पेन होता है। अब माइक्रोवेस्कुलर कॉम्प्लिकेशन में क्या होता है, माइक्रो में क्या होता है, ब्रेन, ब्रेन में क्या हो सकता है, increase risk of stroke, cerebrovascular disease हो सकती है, इंक्लूडिंग ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक हो सकता है, कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट हो सकता है। हार्ट में क्या होता है, हार्ट में क्या एक्शन, हाई ब्लड प्रेशर और insulin resistant increase risk of coronary heart disease हो सकती है। एक्सट्रीमिटीज में क्या हो सकता है, देखते हैं, peripheral vascular disease resulting from narrowing of blood vessels, Increase the risk of for reduce or lack of blood flow in leg. Feet wound are likely to heal slowly, contributing gangrene other complication. Gang मतलब जो पैर के घाव होते, क्योंकि ब्लड वेसल का नैरोइंग हो जाती है, इससे ब्लड फ्लो कम होता है, जिससे फीट के घाव जो धीमे धीमे सूखते हैं और, और कभी कभी क्या होता है गैंग्रीन भी हो सकता है। ये माइक्रोवेस्कुलर कॉम्प्लिकेशन होती हैं। इसको अब आते हैं, ये इसमें इसमें भी वही दिखाया गया क्या क्या होते हैं कॉम्प्लिकेशन में। डायबिटिक हो सकता है, ग्लूकोमा हो सकता है, कैटरेक्ट हो सकता है, डायबिटिक रेटिनोपैथी होती है, पेरिफेरल आर्टेरियल डिजीज हो सकती है, हार्ट अटैक हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो सकती है, डायबिटिक नेफ्रोपैथी हो सकती है। ये सब कॉम्प्लिकेशन डायबिटीज़ के दिए गए हैं। दोस्तों, मित्रों, मुझे लगता है आपको शुगर डायबिटीज़ समझ में आ गया हो। अगर समझ में आ गया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आपका बहुत वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।